नमस्कार देव भूमी के चक्रव्यू देख रहे हैं आप आपके साथ मैं धर्म राज सिंग खड़ी है उत्तरकंड में मुस्क्राधार भारिश से हलात बहुत हराब है बाड और भूस्कलन से राज्युभर में अब तक 20 सदिक लोगों की मौत हो गई तो इस खानों का मुख्यधारा से संपर कड़ गया है राज्युभर में आपदा सिस्कती को देखते हुए मुख्यमंत्री पुषकर सिंग्धामी अलर्ट के मूड में है मुख्यमंत्री ने सुबह आपदा कंट्रोल रूम पहुँच कर अधिकारियों के साथ बैठा की और उसके बाद आपदा ग्रस दिलाके का हवाई सर्वेक्षण किया मुख्यमंत्री ने रेस्क्यू अपरेशन के सेना और वाई सेना भी बुला लिए सियम ने उत्तराखंड के जनता से अपील की है कि घबराने के जरुवत नहीं है सरकार प्रदेश वासियों के साथ खड़ी है मुख्यमंत्री मोदी ने मुख्यमंत्री पुषकर सिंधामी से फोन कर प्रदेश के हालात की जानकारी लिए सबी लोगों से अमरोध है कि इस इस्तिती में सबी को धहरे बना के रखना है सारे लोगों को सयम बरतना है और सरकार हर इस्तिती में हर संभव सहता करने के लिए तयार है मानी प्रदानमंत्री जी ने पूरी तरह से यहां के लिए हर संभव सहता का आस्वासन दिया है तो सबको निकालने की कोसिस कर रहे हैं। जील का जलस्तर भी तेजी के साथ बढ़ रहा है। मंत्री 11 बजे तक सोय रहते हैं। और जिस विभाग का मंत्री 11 बजे तक सोया होगा तो वो विभाग का क्या हाल होगा आप समझ सकते हैं। आपदा आने वाली है मौसम का पुर्वानुमान मौसम विभाग ने दिया बहुत सटीक दिया। और उसके बावजूद सरकार कुछ नहीं कर पाई। अब उसके बाद जब घटना घट गे उसके बाद हेलिकॉप्टर उडाना ये तो सहर पे गए हुए है। पुर्देश में मौसम विभाग की चेताउनी सटीक साभीत हुई और भारी बारिस्त ने उत्राखंड में जानमाल का बड़ा नुकसान पहुचाया है। हलाकि सरकार भी फ्रंट फुट पर है तो मुकमंत्री पुषकर सिंग्धामी खुद मोर्चा संभाले हुए हैं। हलाकि विपक्ष को सरकार के एरियल सर्वे, हवाई सर्वे और सहर नजर आते हैं। बैरहाल देखना होगा इस नुकसान का आकलन और भरपाई में कितनी तेजी सरकार दिखाती है। कैमरा मैन अनूप बट के साथ सुधीप जैन न्यूजवन इंडिया देहरादून। तो चले देवभुमे के चक्रवियू में आज हम बात इससे मुद्दे पर करेंगे कि मौसम बिभाग की तरफ से तो सटीक भवश्वानी कर दी गई। लेकिन उसके बाद सरकार के तरफ से कोशिश जो हुई वो कितनी कारगर रही और बिपक्ष जो आरूप लगा रहा है उसमें कितना दम है। आरोप सरकार पर ये लग रहे हैं वेपक्ष ये आरूप लगा रहा है कि आपधाव विभाग तरीके से निसकृई आप अधा मंत्री पर भी आरूप लग रहे हैं पूरे स्थिती पर भारती जनता पार्टी क्या कुछ स्पस्ट्रिकरण हमारी समंच के जरिये विपक्ष को देंगी कि पहली बात तो इस जो जाया तो तक खल तक जाया गया तक तक ब्यावा जो आता है उत्राखंड में बार बार देखा है और इसी दोरां भी जो जो होा है तो हमारी गाज्ययसरकार हमारे मुख्यमंत्री और निवे जी और केंद्री एक रह मंत्री चिर्यमिशाद जी भी सीधे सीधे इन सब बातों को नजर रखे वे हैं जातों कॉंग्रस का सवाल है तो उनको बहुत पीछे नहीं ले जाओंगा मैं कैदारनाथ ली ले जाना चाहूँगा कैदारनाथ की आपता उत्रा खंड किया देश की सब्से बड़ी आपड़ाओं में से हैं सरकार तो कॉंग्रिस की थी और ये तो उसका आंकलंद भी नहीं कर पाए और उसमें सीतिये भैवा हो गई कि आज तक पूरा सब्स नहीं हो पाए किती जाने गई हैं तो भैख खेतों से राजिती हमें लाशो पर नहीं करनी चाहिए प्राकिति कापता है हमारा जो प्रदेश है उसमें कई प्रकार की समस्चाय है लेकिन तत्काल हमारी सरकार ने एक्शन दिया और इससे पहले भी कि या दरभाल का दो भी क्या कुमाओ का दो भी के समय भी दोरे पर है और शाथ ही जो सायता है जो हमारी जिन्सी है तो पूरी ताकत के साथ उसमें बचाऊ कारे में चूटी हुह ऑई तो हमारी सरकार की यह कोई कमी नहीं है सुजाता पॉल आपकी पार्टी के तरफ से गंभीर आरूप लगे हैं आप और आपकी पार्टी किस आधार पर ये कह रही है कि इनका जो बिभाग है तरखन का आपदा प्रबंदर बिभाग है वो पूरे तरीके से निस्क्रिये हैं और जो आपदा प्रबंदर के मंत्री हैं कि वो इस समस्या को अड्रेस करने के लिए 24 इन टू 7 को अबिलेबल होना चाहिए उनकी अबैबिलिटी नहीं है सुझाता जब को मेरी आवाज आ रही है सुझाता जी की आवाज नहीं आ रही है उनको करेंट करने के कोशिश करता है ठीकर नविन परसाली मेरे साथ बने है नविन जी आपके पार्टी कैसे देखती है इन आरोप प्रत्यारोपों को जो भारती जनता पार्टीर कॉंग्रेस के बीच चल रही है देखे दर्मन राज जी आपदा आई है और आपदा का कुरवान अनुमान भी था कुरवान अनुमान होने के बाद बाबजूद और केवल 24 घंटे के बारिस में इस सरकार की कोल खुल गी है सरकार ने आपदा प्रबंदन के नाम पर अभी तक भी कुछ नहीं किया मुख्यमंति जी का स्टेट्पेंट आपने देखा हुगा वो बोल रहे हैं कि हम हेलिकॉप्टर आएंगे आज इस्तिती यह है कि घायलों को अस्पिताल तक पहुँचाने के लिए संसादन नहीं है मृतकूं को पोस्ट मॉटम करने के लिए संसादन नहीं है कई मजदूर जो बाहर के हताहत हुए है उसमें अपनी जान गवाव बैठें आपदाब हैं उनके सवों को उनके घर तक पहुँचाने की विवस्ता भी यह सरकार नहीं कर पारें कि अधार पर कुछ तो ऐसा कर दिया जाए कि उनके सवों को उनके घर बेजा जाए और मुआवजे के नाम पर बहुत दूर है अभी तो कुल मिलाकर 24 घंटे की बारिस ने जो आपदा परबंदन की पोल सरकार की कोली है यह बहुत चिंतरीव शह है और जिस प्रकार से मुख्यमंतर जी कंट्रोल रूम में जाकर के और फोटो की जाकर इसकी इतिस्री कर रहे है या प्रधानमतर जी कॉल करके हाल चाल ले रहे हैं उससे होने वाला नहीं है कि दरहातल पर आप किस प्रकार का प्रबंदन कर रहे हैं सरकार की जिम्मेदारी है इस वोक्त उत्राखनelson की जनता त्राहिमाम कर रही है और जनता के लिए हेलिकोप्टर क्यों पाया हम इनके उढ़ने के लिए हेलिकॉप्टर हैं नेकर जनता जब हताए होती उनके लिए संसाधर क्यों नहीं होते हैं यह बड़ा सवाल यहां पर उप्राखंड में है और मुआउजे के नाम पर सरकार नहीं तक क्या क्या सरकार करें एक बीस से ज्यादा लोगों ने अपनी जान गवा दी है तो इतनी बड़ी आपदा 24 घंते में यहां पर आगी है और सरकार कुछ की सोई हुई है सरकार की तरफ से कोई ऐसा ठीक है सुजाता पॉल जी आपकी टेक इस पर इशू पर आपको मेरी आवाज आ रही है बिल्कुल आ रही है प्लीज जी जी देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जिस प्रकार से हमारा राज्य है आपदा यहां पर आती रहती है तो क्या हमें ज्यादा देख्वार नहीं करनी चाहिए और डॉक्टर देवेंद्र बसीन ऐसे बता रहे है कि मुख्यमंत्री पहार दे और दोड़े दोड़े आ गए तो यह इसी काम के लिए उन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया है यह वो एहसान कर रहे है राजे के उपर आप मुझे बताइए कि हल्दवानी में 1993 के बाद गॉला बैराज का जो चल्स्तर है वो इतना बढ़ा है तो क्या यह इनको पहले से नहीं पता यह है इनकी तैयारी अगर मेटेरोलोजिकल डिपार्टमेंट ने यह कहा था कि इस तरह से बहुत तेज जाए था जहां को यहां कि उम्मी थी यह उन्हें पता नहीं है कैसे करमीर जी बताया था कि बाइश को आगे पीछे कम स्याता करेंगे मख़ों को इन्हों ने बढा रखा है बार्तिय जट्वाटी ने इस तरह की बाते कर लिए इस नी संवेदन शील मुद्धे पर अगर हमारे का कारण भी बताए डॉक्कर बसी अगर मुख्य मंत्री को वापिस आना पड़ा तो वो इस ने क्योंकि आप लोग सक्षब नहीं और आप लोग कह रहे हैं कि नजर बनाए हुए रखे है प्रदान मंत्री अमिच्छा अरे राज्य आपको चलाने के लिए दिया गया है या प्रदान मंत्री चलाएंगे दिली से मुझे यह समझा दीचे लोगों की जिन्दगी की जब बात आती है तो हमें संवेदन शीलता के साथ और ततपड़ता के साथ कारे के जरूरत होती है जिस प्रकार से काड़ी फस गई जिस प्रक के समय में लोग सड़कों पे नहीं थे इसे अगर हाथ से हो रहे हैं इस तरह का इंफ्रस्ट्रक्चर ठूपने का जिम्मेदारी पूरी की पूरी इस सरकार पर है और इसका जवाब देंगे ठीक है सुजाता जी देविदर भस जीन प्लीज रिस्पॉंड सर पहली बात तु देविदी और हमारे ग्रहमंत्री जी नजर रखे विए और पहले भी उन्होंने शायोग किया कि दर ने वर्तनमां इसकार हैं। तो यह ड़वेंगे की सरकार है। कॉंग्रेस ने तो आज तक जो है परदेश की तरफ ध्यान ही नहीं दिया हमारे परधान मंत्री जी ध्यान देते हैं लेकिन इनके नेता तो उत्रा खंड को बिल्कूल उपेश्चित कियो है एक बात इसी बात अभी है इन्होंने मेरी बात का जौब नहीं दिया इनके पूछ को डिडेल करने का प्रयास करती है इन्होंने जाब नी दिया जब कैदार्नाथ की आपडा आई थी और इसमें आफ तक पूरा सफस्ट नहीं हो पाया कि कितने हजार लोग इसे बारे गए ते तो क्या हम क्या कहें कि हम जो राशो लाशो पर हम इस पर राजीती करेंगे अरे पर बाजी की तरफ से भी वाई शेनक तरह से उदद भी दी जा रही है और हमारे प्रिशाली जी कह रहे थे कितना जो है वाजा अरे पहले तो बचा लो उनको ना फिर मौजे की बात भी करेंगे और हमारी सरकार ने लगाता जो पुरानी आपडाए हैं अब के मौजे दिये और जो हमारे गाउं उजल गहते हैं पिस्ति आप्राक्ट अधराद हमने समका पुनरवास कर दिया है तो हमारी सरकार पूरी तरह से हमेदन शील है लेकिन प्रिशाली जी बताईए दिल्ली में जब दो दिन की बारिश हुई थी तो दिल्ली का जो सड़के थी वो तो आपक आप वहां पर आप सरकार चला रहे हैं लेकिन आप तो वहां का सड़कों का पानी भी नहीं थी कैसे ठीक है ठीक है तो आपता में अवसर तलाशने की कोशिश हो रही है और आप दा में अवसर नहीं तलाशना चाहिए सुजाता जी प्लीज रिस्पॉंड फिर्में नवीन के पास आउंगा जी देखिये आपदा में अफसर ये तलाश रहे हैं इनको ये इस वक्त सिरफ कॉंग्रेस के उपर प्रहार करके दर्म मीठी आप मुझे पताए ये साड़े चार पौने पात साल की सरकार क्या दिखाना चाह रही है और जिस सरकार की ये बात करें अगर उसमे जाउंगी तो आज विज्ए बाफटुनाजी जित पर इन्होंने आरोप लगाया और क्योंकि ये विपक्ष्टते उस समय और उन्होंने आरोब लगाया तो हमने विज्शे बाफटूनाजी को हटाया मगर आज वो इनकी पार्टी में उसमें जाना ही नहीं चाहती ओनाज लेकिन सरकार को जरूरत है कि इधार उधर की बात करने के बजाए मुद्दे पर रहे और लोगों की सेवा करने आए है तो इसका जवाब देंगे कॉंग्रेस पार्टी कह रही है कि तू इधर उधर की बात ना कर बता कारवा क्यों लुटा नमीन पिरशाली प्लीज मैं यही बात मैं भी कह रहा हूँ कि जो इस वक्त उत्राखंड की बात है इसको आप लंडन या फिर दूसरी जगर से नहीं करें जब दिल्ली में आपदा आई थी तो दिल्ली में इस वक्त नहीं कर पाई है जिनको रहा चाहिए इस वक्त नहीं को खाने के लिए नहीं को बात करें तो यह तो सारे साथ सोचना पड़ता है आप मुझे न्यूज वन इंडिया के जरिये इतनी बड़ी आपदा की स्तती में राज्य का आपदा प्रबंदन विभाग क्या कुछ काम कर रहा है और आपदा मंतरी किस तरह के से इस प्राब्लम को अड्रेस कर रहें हैं कि foreignATION में और उसके बाद हमारे आपदा मंतरी के दौरा जो आपदा में सिटियां पैदा वी हैं उनके समाधान के लिए राहत के लिए और जनता को अधिक सदिक जो सुधा मिल सकती हो पचाओ हो सकता हो उसकी तरह से पूरी मशिनरी अपना काम कर रही है लेकिन उसमें हमारा रिस्पोंस टाइम क्या है हमारी गतिविद्धिया क्या है इससे पहले कॉंग्रेस का टाइम रहा हो तो इस समय तो इससे रिस्पोंस टाइम पर नहीं जाते हैं अभी तो 24 घंटे या 30 घंटे 35 घंटे की वारिश हुई है आने वाले वक्त में अभी तो एक्जैक्ली आप ये भी नहीं बता सकते हैं कि नुक्सान हुआ कितना है इसका अंकलन तो कुछ दिनों के घंटों बाद या कुछ दिनों के बाद ही होगा जो अपता का सभूप होता है घर बैट करके या इसी कमरें बैट करके हम जो मद्धी बियान बाजी करें दी जे जो सब्सक्राइब करने की बाद कर रहे हैं तो ये हमको मनना चाहिए कि उनके समेदन शीलता है कि अंदर सरकार भी इस पूरी चरह से इसके बारे में ले करके सतर्क है और पूरी वज़त कर रही है तो ये तो अपने आपने अपने इस सरकार कर रही है विपक से भी एक सवाल है सुजाता पॉल जी मुझे नहीं लगता कहते हैं मुझे भी ये थोड़ा बहुत जरूर लगता है कि अभी तो समस्या को अड्रेस कर रहे हैं नुक्ता चीनी करने से पहले इस समस्या को थोड़ा जब बारिश बंद हो जाए मौसम खुल जाए हाला थोड़े सामान हो जाए फिर आप सरकार पर हमलावर होती कि सरकार ने क्या किया नहीं क्या क्या चूकए जी नहीं धर्मराजी देखिए विपक्ष का काम होता है कि कहीं पे कुछ गलत हो रहुँ तो सरकार को बताई और सरकार उस काम को करें मिलकर अggर काम किया जाता तो आज वो सिथी होती नहीं। हमारे यहाativa मुश्किन ये हो रखी है कि CAP सुनते थो हैं बसीन जी अभी किस तरह की बताइए ना इतने senior वेक्टी होगे ये पिछली सरकारों के बारे में बात करने लगते हैंfon खड़े रहेंगे लेकिन ये सरकार ऐसे दिखाना चाहती है कि पिछली सरकारों ने कुछ नहीं क्या आज जो हुआ वो ये संभाल रहे है जब कि ये संभाल नहीं पारे इसलिए आवश्चा होती है ताकि इनके उपर दबाब डाला जाए और ये कारे को ठीक से करे क्योंकि ये एंकार में टूबी हुई सोई हुई रावण वाली सरकार है कुम करण की गहरी दीन्द में सोई है चले ठीक है जाता जी नमिल जी क्या इस बात से आप वित्तफाक रखते हैं कि अभी बहुत जादा हमलावार होने आप ठीक है कहीं अगर आपको कोई कमी नजर आ रही है कहीं आगर आपके पास कोई ऐसे मसले आ गए हैं जिसको आप सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं आप पहुंचा दीजिए सरकार फेल हो गई सरकार कर नहीं पाई इसके लिए भी थोड़ टाइम देना चाहिए धर्मराजी टाइम तो यहां पर 2013 से आपदा आई सबसे बड़ी आपदा आई तो तब से आज तक डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए टाइम ही टाइम दिया जारा है हाथ जंता पार्टी को भी कॉंग्रेस को लेकि वो कब होगा सवाल है कि कब किया जाएगा इस आपदा का मौसम विभाग ने सटीक अनुमान दिया था कि आपदा आने वाली है उसके बाद भी फिता और फोटो की राज़िती में आज सरकार लगी हुई है प्रदान मत्ती जी का फोन आगा लेकिन धरातल कोई एक पिक्चर अभी तक सरकार ने रिलीज नहीं की जिसमें धरातल पर रहात दे रही हो है वहोगए सकते हैं जमीऱ आगर आप कुछ चार्णा चाहते हैं जैरा वालीजी जल आए नहीं यह त्वर रहे हैं कि आपकार को बिपक्ष भी समर्थन करें और आप सबकी लियाबिलिटी जनता के प्रती है तो कोशिश ही होने चाहिए कि हर तरीके से लोगों को अगर आपसे एक आदमी को ही मदद बन पाती है तो आपको एक आदमी की ही मदद करनी चाहिए अगर कोई 10 लोगों की मदद कर सकता है कोई 100 लोगों की कर सकता है कोई 1000 की कर सकता है कोई लाग की कर सकता है उसको अपने अपने हिसाब से ज़रू मदद करनी चाहिए और नुक्ता चीनी में वक्त जायना करके अभी सबसे बड़ी प्रियोटी सरकार के भी विपक्ष के भी यही होनी चाहिए कि लोगों को रिलीफ दे, खाने की चीजे हो, मेडिकल फैसलेटी हो, जैसे ही सुईदायें, यह जल से जल मुहया कराए जाए और हम यह दूआ भी करते हैं, कि जल से जल से इस्तती बेहतार हो, बहुत शुक्रिया डॉक्टर दैविंद भसीन, इस चर्चा मेरे साथ जूडने के लिए सर सुजाता पॉल जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, तो देव भूमे की चक्रिवी बहुत अतना ही